श्टरपुर में अब गुंडे बदमासों की खेर रही है और इसी के चलते श्टरपुर S.P. सचिन सर्मादवारा गुंडे बदमासों के खिलाप मुहिम चलाई गई है उधवार को भारी बुलिस बल करीब एक दर्जन से अधिक गुंडे बदमासों के घर पहुंचा और उनके मकानों का सिमांकन भी किया गया वही ट्रोन कैमरे से उनके घरों की वीडियो ग्राफी और फोटो ग्राफी भी कराई गई और लॉर्डी स्पिकर से उन्हें चेतावनी भी दी जा रहे है कि अगर किसी भी क्राइम में अब उनका नाम आता है तो उनकी खिराप उलिस सक्त कारवाही करेगी यह दोरान प्रसासर की टीम भी मौके पर मौजूद थी और उनके द्वारा मकानों का सीमांकन भी किया गया बताया जा रहा है कि इस मुहिम के द्वारा जिन बदमासों के मकान अचिक्रमर में होगे उन्हें ध्वस्त करने की कारवाही भी की जाएगी वहीं लौड़ी स्पीकर से चेतावनी भी दी जा रहे है कि बदमासों का किसी भी क्राइम में अब नाम आनान नहीं चाहिए वरना पुलिस अब और भी सकती से पेश आएगी मौके पर पुलिस अधिच्छक सचिन सर्मा खुद भी पहुंचे वही इस मुहिम में जिले भरके अलग-अलग ठानों से फोर्स भी खुलवाई गई थी चेतरपुर पुलिस द्वारा पूरे सहर में जो गुंडा तत्व हैं जिनकी लगातार शिकायते प्राफ्त हो रही है कबजे को लेके गुंडा गर्दी को लेके अतिक्राण को लेके उनके विरुद्ध ये सायुक्त कारवाई है चेतरपुर पुलिस प्रिशासन और नगरपाली का की यह हमने लगवग ऐसे 50-60 लोगों को चिन्नित किया है जिनके विरुद्ध लगातार शिकायते प्राफ्त होती है उसमें से आज हमने लगवग 8-10 इस्थान ओपर सीमांकन उनकी अतिक्राणों की जानकारी उनकी प्रॉपर्टी की जानकारी निकलवाई है जी यह चेताबनी के रूप में भी यह कारवाई है कि आगे से इस पकार कि अगर कोई गतिवी दिये करते हैं आनने कोई शिकायत इनके विरुद्ध प्राफ्त होगी तो इनके विरुद्ध कारवाई की जाएगी जानकारी निकालने का चुकि रेगुलर प्रसेज भी है नगरपाली का और प्रशाशान द्वारा भी इसमें कारवाई की जा रही है जी विल्कुल गुंड़ों के विरुद्ध शक्ते से सक्ते कारवाई की जाएगी शतरफोर सहर में कोई भी गुंड़ा तत्र को वरदास्त नहीं किया जाएगा अगर किसी प्रकार की समस्या है और उसके तत्काल कारवाई की जाएगी जानकारी रखी जाएगा बिल्कुल कि यहां किसी की जानकारी सार्वजनिक करेंगे जो भी जानकारी आकर वह सही है तो इस प्रकार भाई होगी जानकारी गोपनी रखी जाएगी कर दो